मित्रों नमस्कार। पिछले दिनों हमने देखा कि किस प्रकार से एक मां ने अपने एक चार साल के मासूम बच्चे की हत्या कर दी और यह हत्या उस मां ने सिर्फ इसलिए की थी क्योंकि उसकी शक्ल, उस बच्चे की शक्ल उसके पिता से मिलती जुलती थी और उसके पिता ने कोर्ट से उस बच्चे से मिलने के लिए आदेश प्राप्त कर लिया था और बहुत जल्द ही वह कोर्ट से उस बच्चे की कस्टडी भी पाने वाला था। इस पूरे कहानी की, इस पूरे घटना की वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। कुल मिलाकर पति पत्नी के वैवाहिक विवाद का ही यह नतीजा रहा कि उस मासूम बच्चे की जान चली गई और यह अत्यंत दुखद और हृदय विदारक घटना घटित हो गई। जीवन में वैवाहिक विवाद किस कदर भयावह रुख अख्तियार कर सकता है, ये इस मामले से साबित होता है। इसलिए कभी भी पति पत्नी के विवाद को हल्के में नहीं लेना चाहिए और जितनी जल्द से जल्द हो सके इसका समाधान कर लेना चाहिए। matrimonial disputes का समाधान कोर्ट से होता है और अब इसमें पहले की अपेक्षाकृत बहुत ही आसानी से समाधान किया जा रहा है। मध्यस्थता केंद्र और प्री लिटिगेशन जैसी व्यवस्थाएं पहले नहीं थीं। अब इस तरह के कानूनी उपाय करके कम समय में ही पति पत्नी की गंभीर से गंभीर समस्याओं का समाधान करवाया जा रहा है और ये सब जिला न्यायाधीश स्तर के न्यायिक अधिकारी की देखरेख में होता है और प्रशिक्षित मध्यस्थों द्वारा करवाया जाता है और यहाँ इन समस्याओं का अस्थायी समाधान भी होता है। वास्तव में इस पद्धति से जो सुलह समझौता होता है वो दोनों ही पक्षकारों पर, पति पत्नी पर बाध्यकारी होता है। ऐसा नहीं है कि एक बार यहाँ से सुलह समझौता हो जाने के बाद पति या पत्नी उस सुलहनामे को मानने से इनकार कर दे। यहाँ से यदि पति पत्नी अलग होना चाहते हैं, डिवोर्स लेना चाहते हैं तो भी, और यदि आपसी मतभेद भुलाकर एक होना चाहते हैं, पुनः वैवाहिक जीवन आरंभ करना चाहते हैं तो भी, उनके बीच कुछ एक शर्तों पर सुलह समझौता करवाया जाता है और उन शर्तों के आधार पर आगे की कार्रवाई सुनिश्चित की जाती है। और ऐसा नहीं है कि एक बार यहाँ से सुलह समझौता करवा के उन्हें छोड़ दिया जाता है, बल्कि उस परिस्थिति में जब वे एक साथ रहना स्वीकार करते हैं तो उन्हें एक निश्चित अंतराल में एक साथ उस केंद्र पर आकर बताना होता है कि वे एक दूसरे के साथ ठीक से रह रहे हैं या नहीं और शर्तों का पालन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। फिर उसके बाद ही आगे की कार्रवाई होती है। तो समाज में घटित घटनाओं से हमें सबक लेना चाहिए और प्रत्येक घटना से सबक लेकर हमें बेहतर करने का प्रयास करना चाहिए। वैवाहिक विवाद के मामलों में भी जल्द समाधान के लिए अपने निकट के न्यायालय से संपर्क करके कानूनी तरीके से विवाद को समाप्त करवा लेना चाहिए।
मित्रों, मेरे इस YouTube चैनल पर वैवाहिक विवाद से संबंधित कानून की बातें बताई जाती हैं, इसलिए मेरे इस YouTube चैनल को आज ही आप सब्सक्राइब कर लें और यदि इस वीडियो को आप फेसबुक या किसी अन्य वीडियो ऐप पर देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।